हेलो एवरीवन, मैं Vartika स्वागत करती हूँ अपने चैनल पे। I hope आप सब अच्छे होंगे। तो आज हमारी Nios summary की नेक्स्ट क्लास होगी जिसमें हम लोग नया कोर्स स्टार्ट कर रहे हैं विच इज़ 502। बहुत ही इंपॉर्टेंट ये कोर्स है क्योंकि इसमें हम लोग, अ, लर्निंग एंड टीचिंग के बारे में पढ़ेंगे इस यूनिट में। ये यूनिट बहुत बड़ी भी है और अंत तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको किसी भी टीचिंग एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन सीधे सीधे मिल ही जाएंगे। इसमें हम लोग thorndike पढ़ेंगे, bandura के बारे में पढ़ेंगे, पियाजे पढ़ेंगे, vygotsky पढ़ेंगे, लर्निंग के जो डिफरेंट टाइप से कैसे बच्चा सीखता है उनके बारे में पढ़ेंगे। और यहाँ से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे गए हैं किसी भी टीचिंग एग्जाम में, चाहे आप बी-, Bihar Supertet की तैयारी कर रहे हो तो उसके लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है, यूपी सुपर टेट के लिए इंपॉर्टेंट है और डी ट्रिपल एस बी के लिए तो रामबाण है ही है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और काफ़ी मेहनत लगी है, मतलब इस यूनिट में अभी तक की जितनी भी मेहनत करती हूँ वीडियोस में, उसमें सबसे ज़्यादा मेहनत इसी वीडियो में लगी है। तो अगर हो सके तो आप शेयर कर दीजिएगा और सब्सक्राइब, लाइक और कमेंट तो कर ही दीजिएगा, तो अच्छा लगेगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। चैप्टर का नाम है लर्निंग एंड टीचिंग। लर्निंग सबसे पहले जानते हैं हम लर्निंग के बारे में। और यहाँ जो भी हम चीज़ पढ़ेंगे वो बच्चों के हिसाब से पढ़ेंगे। जब विद्यालय में बच्चा प्रवेश करता है तो उस टाइम के हिसाब से ही आप, अ, माइंडसेट में, मतलब माइंड में ये चीज़ रखिएगा। लर्निंग क्या होता है, पहले लर्निंग की डेफिनेशन, यहाँ से क्वेश्चन बना हुआ है कि, अ, व्यवहार का पूर्णतया स्थायी रूपांतरण, यानी कि जो बिहेवियर होता है उसमें मॉडिफाई होना लर्निंग है। लर्निंग कैसे होगी, आप ऑब्जर्व करोगे, आप देखोगे ना, तो उसके धीरे धीरे तो मतलब इसी तरह धीरे धीरे तो बच्चा सीखता है। अब दूसरा पॉइंट हो जाता है जीवन की मांगों से मिलने के लिए आवश्यक आदतों का निर्माण करना या फिर ज्ञान को निर्मित करना। तो आप खुद सोचिए, जैसे अगर हमको जीवन से कुछ नीड है, कोई आवश्यकता है, तो उसके लिए आप क्या करोगे, आप कोई आदत बनाओगे, आप कुछ ज्ञान अर्जित करोगे। तो ये जो ज्ञान अर्जित कर रहे हैं यही तो adhigam है। फॉर एग्जाम्पल अभी आप, अ, गवर्नमेंट जॉब के लिए क्या कर रहे हो, ये पढ़ रहे हो, तो आप पढ़ रहे हो यानी कि ज्ञान ले रहे हो, है ना। तो ये क्या हो गया, एक तरीके का लर्निंग ही तो हो गया, adhigam हो गया। व्यक्तित्व में पूर्णतः स्थायी परिवर्तन, जब हम adhigam करते हैं, जब हमारे, जब adhigam करेंगे तो व्यवहार में चेंज होगा, यानी कि बिहेवियर में चेंज होगा। और धीरे धीरे बिहेवियर में जब चेंज होगा तो जो बिहेवियर का ओवरऑल सम होगा उसको हम कहेंगे पर्सनैलिटी में चेंज होगा। पर्सनैलिटी में जो पूर्णतः स्थायी परिवर्तन हो जाता है उसी को हम कहते हैं लर्निंग। तो तीन पॉइंट है, इन तीनों को बहुत अच्छे से समझिएगा कि व्यवहार में परिवर्तन, व्यक्तित्व में स्थायी परिवर्तन, ठीक है, स्थायी परिवर्तन है ये, और, अ, जीवन की मांग के अनुसार अपनी आदतों का निर्माण करना। अब आता है कि learning process. अच्छा, मैंने यहाँ पे इंग्लिश नहीं लिखा, लेकिन आगे की जितने भी नोट्स देखेंगे वहाँ पे मैंने हिंदी इंग्लिश दोनों डाला हुआ है। यहाँ पे थोड़ा सा भूल गई थी मैं, लेकिन मैं यहाँ इंग्लिश में बता दे रही हूँ, तो इनको अच्छे से सारे पॉइंट अच्छे से याद कर लीजिएगा। adhigam जो प्रक्रिया होती है यानी कि learning process होती है उसकी क्या विशेषता होती है। तो जो learning process होता है, पहली बात तो वो कॉन्टिन्यूअस होता है। अब ये तो सबको पता है, कॉन्टिन्यूअस मतलब जब से बच्चा पैदा होता है और जब तक, जब तक हम लोग का जीवन है तब तक हम कुछ ना कुछ सीखते ही तो रहते हैं ना, या तो लाइफ सिखाती रहती है या तो हम खुद से सीखते रहते हैं। तो learning is a continuous process. दूसरा हो गया कि ये प्रत्यक्ष, अ, लक्ष्य होता है, ये खुद एक प्रत्यक्ष लक्ष्य है, यानी कि गोल डायरेक्टेड है। इसका मतलब है कि देखिए, अगर हमारे जीवन में कोई ना कोई लक्ष्य होते हैं, गोल्स होते हैं, उन गोल्स को पाने के लिए हम उन गोल्स को कैसे पाएंगे, कुछ सीखेंगे तभी तो पाएंगे, लर्न करेंगे तभी तो पाएंगे, लर्निंग के थ्रू ही तो उन गोल्स को पाते हैं। तो लर्निंग क्या हो जाता है, एक प्रत्यक्ष गोल हो जाता है, गोल डायरेक्टेड हो जाता है, जिसके थ्रू आप अपने, अ, गोल, जो मेन आपके जीवन का लक्ष्य है उसको पाएंगे।
बिना लर्निंग के पॉसिबल नहीं है। अधिगम व्यक्तिवादी है। व्यक्तिवादी, ओ, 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 एक पॉइंट छूट गया यहाँ पे, ये देखिए अधिगम सुविचारित है, यानी कि लर्निंग इज़ इंटेंशनल। आप फिर से समझिए, इंटेंशनल का मतलब है कि अगर आपको आपके जीवन में कोई लक्ष्य है, उस लक्ष्य को आपको पाना है तो आपको लर्न करना पड़ेगा। लर्न करने के लिए क्या करोगे, आपके पास वो इंटेंशन होना चाहिए ना, उस वो करने की चाहत होनी चाहिए, या वो उस चीज़ के लिए आपके पास विचार होने चाहिए कि हाँ मुझे ये ऐसे थ्रू ऐसे करना है। तो लर्निंग सुविचारित होता है, यानी कि लर्निंग इज़ इंटेंशनल. अब अधिगम एक सक्रिय प्रक्रिया है। सक्रिय प्रक्रिया क्यों? क्योंकि अगर आपको अधिगम करना है तो आपको सक्रिय रहना होगा, एक्टिवली पार्टिसिपेट करना होगा, फिजिकली एंड मेंटली दोनों तरीके से अगर लर्न करना है तो आपको एक्टिव होना बहुत ज़रूरी है। अधिगम व्यक्तिवादी होते हैं। व्यक्तिवादी मतलब हर एक इंडिविजुअल, इसको इंग्लिश में कहेंगे इंडिविजुअलिस इंडिविजुअलिस्टिक, ठीक है, तो वो टंग ट्विस्ट हो जाती है। तो व्यक्तिवादी है, इसका मतलब कि हर एक व्यक्ति की अपनी अपनी गति होती है सीखने की, कोई जल्दी सीख लेता है, कोई धीरे सीख लेता है। अधिगम एक व्यक्ति की वातावरण के साथ परस्पर क्रिया का परिणाम है, यानी कि इन्वायरमेंट के साथ इंट्रैक्शन है, क्योंकि हम अपने एनवायरनमेंट से ही सीखते हैं, आसपास जब इंट्रैक्ट करते हैं तो उसके द्वारा ही सीखते हैं आसपास से। तो अधिगम क्या होता है कि अपने इन्वायरमेंट के साथ इंट्रैक्शन का एक प्रोसेस है। अधिगम स्थानांतरीय है, यानी कि अधिगम लर्निंग इज़ ट्रांसफरेबल. ट्रांसफरेबल मतलब आप एक जगह से ज्ञान लेते हो और दूसरी जगह आप यूज़ भी करते हो। लाइक अगर मैं अपनी बात करूँ तो मैंने क्या किया, मैंने जब डीएलएड किया था और उसके बाद मैंने CTET की तैयारी की, यूपीटेट की तैयारी की, तो उस टाइम पे जो मेरे पास लर्निंग थी, जो मैंने सीखा, उसको मैं आज यूट्यूब वीडियोज़ बनाने में यूज़ कर रही हूँ, या फिर मेरे पास जो बेसिक नॉलेज है यहाँ पे उसको मैं यूज़ कर रही हूँ टेक्निकल जो अब चीज़ें होती हैं उनको करने के लिए। तो यहाँ पे लर्निंग क्या होती है, ट्रांसफरेबल होती है। अब आ जाता है नेक्स्ट पॉइंट। ये सारे पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, एक भी मिस मत करिएगा। ऐसे ऑप्शन, ऑप्शन में आपको सारे देखने को मिल जाते हैं, फिर कहा जाएगा कौन सा नहीं है, इसकी विशेषता नहीं है। अधिगम को प्रभावित करने वाले कारक कौन से होते हैं, तो अधिगम को इफेक्ट करने वाले कौन से फैक्टर होते हैं। पहला मैच्योरेशन, यानी कि परिपक्वता। अब आपको लर्निंग करनी है तो आपको मैच्योर होना ज़रूरी है। अब मैच्योर वो मैच्योरिटी वाला नहीं है, मैच्योर का मतलब है कि जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर किसी बच्चे को चलना है, ठीक है, अब चलना है तो या दौड़ना सीखने के लिए उसकी मसल्स का स्ट्रॉन्ग होना ज़रूरी है, मैच्योर होना ज़रूरी है कि नहीं ज़रूरी है। तो यहाँ अब यहाँ पे एक और अच्छा एग्जाम्पल मैच्योरेशन का बुक में दे रखा था, जिसमें कहा गया है कि अगर कोई छः महीने का बच्चा है, वो उससे अगर कहा जाएगा कि आप टेबल याद करो, पहाड़े याद करो, तो क्या वो याद कर लेगा? नहीं पॉसिबल है, क्योंकि वो मेंटली मैच्योर ही नहीं है, उस लेवल तक नहीं है कि वो उस, उस चीज़ों को सीख सके, ठीक है। अब आता है सीखने की तत्परता, यानी कि अगर आपको लर्न करना है तो उसके लिए आप रेडी होना बहुत ज़रूरी है। जैसे अगर अभी आप यहाँ पे वीडियो देख रहे हैं तो इसका मतलब आप तत्पर हैं कि आपको पढ़ना है, इसीलिए आप वीडियो देख रहे हैं। तो रेडी होना, बच्चे का रेडी होना बहुत ज़रूरी है अधिगम के लिए। अधिगम इन्वायरमेंट, यानी कि अधिगम वातावरण, मैं हिंदी इंग्लिश मिक्स कर देती हूँ, लेकिन अधिगम वातावरण का सेंस ये है कि अगर बच्चे को सीखना है तो उसका जो वातावरण है वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। फियर फ्री होना चाहिए, एक्टिवली बच्चा पार्टिसिपेट करे, है ना, तो और इंगेज रहे। तो ये इन्वायरमेंट का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है कि अगर इन्वायरमेंट अच्छा है तो वो लर्निंग आसानी से कर लेगा।
एनवायरनमेंट अच्छा नहीं है तो उसको learning में दिक्कत होगी ऑब्वियसली। के बारे में हमें इससे पहले जो 506 वाला मैंने कोर्स कंप्लीट कराया है उसमें है मोटिवेशन, लेकिन यहाँ मैं फिर से बता देती हूँ। मोटिवेशन एक टाइप का फोर्स होता है जो आपको किसी आ, काम को करने के लिए प्रेरित करता है, एक्टिविटी करने के लिए प्रेरित करता है अंटिल जब तक कि आप गोल को प्राप्त नहीं कर लेते। तो मोटिवेशन से क्या होगा, मोटिवेशन से आप लर्न करोगे। कैसे, दो टाइप के मोटिवेशन होते हैं, एक होता है इंट्रिंसिक, एक होता है एक्सट्रिंसिक। इंट्रिंसिक का मतलब होता है जो आंतरिक रूप से होता है और एक्सट्रिंसिक का मतलब होता है जो बाहर रूप से होता है। अब इंट्रिंसिक इंट्रिंसिक में क्या होता है, इंट्रिंसिक वाले में जो आंतरिक वाला होता है ना और जो बाहर वाला होता है, आंतरिक वाले में इन बच्चा जो होता है अपने इंटरेस्ट से, यानी कि अगर कोई व्यक्ति है अगर वो मोटिवेटेड है तो वो अपने इंटरेस्ट की वजह से काम करेगा, अपने इंजॉय की वजह से काम करेगा, उसको कोई बाहर से कहने वाला नहीं है। लेकिन एक्सट्रिंसिक में जो बाहर से बाहर से कोई कहेगा या फिर बाहर से मोटिवेट किया जाएगा तो वो मोटिवेशन, देखिए एक्सट्रिंसिक मोटिवेशन कुछ टाइम के लिए रहता है, जबकि इंट्रिंसिक जो होता है अगर आंतरिक रूप से आप मोटिवेटेड है तो वो लंबे समय के लिए रहता है। अब आ, ये यहाँ से भी क्वेश्चन बना हुआ था कि एक नए प्रवेश पाने वाले बच्चे में क्या विशेषताएं होती है। तो एक नए प्रवेश, अगर कोई बच्चा स्कूल में नया नया आता है तो उसमें कौन कौन से कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं, तो वो बच्चा जो होगा वो साधारण वाक्यों से अपनी भावनाएं व्यक्त करता है, वो ईजी ईजी सेंटेंसेस बोल लेगा और अपनी भावनाएं व्यक्त कर लेगा। दूसरा, क्रिया के काल का उपयोग उपयोग कर लेता है, यानी कि जो वर्तमान काल, भूतकाल, भविष्य काल, उसके अकॉर्डिंग मैं जाऊँगा, मैं गया था, ये सारे ईजी से सेंटेंस यूज़ कर लेता है। साधारण प्रश्नों के उत्तर दे लेता है। अगर बच्चे से पूछा जाएगा कि कब गए, कब आए थे तुम, तुम्हारे घर का नाम क्या है, ऐसे बेसिक बेसिक जो क्वेश्चंस होते हैं वो इजी वाले क्वेश्चंस के आंसर दे देता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जब बच्चा स्कूल में आता है तो बहुत जिज्ञासु होता है, बहुत क्यूरियस होता है, उसके बाद बहुत सारे प्रश्न होते हैं और एज ए टीचर हमें उन्हें प्रश्न पूछने के मौके देने चाहिए, बिल्कुल ठीक है। और फिर आ जाता है अध्यापक के अनुसार कार्य करना। अध्यापक के अनुसार कार्य करना, इनके अध्यापक अगर कहता है कि खड़े हो जाओ, खड़े हो जाएगा, बैठ जाओ, बैठ जाएगा, कॉपी ले आओ तो कॉपी ले आएगा। तो इस तरीके से अध्यापक के अनुसार भी काम करता है जब स्कूल में प्रवेश करता है बच्चा। नेक्स्ट है अपनी पसंद के अनुसार गाना गाता है। ये गाती इसलिए लिखा था क्योंकि वहाँ एक जम झुम्पा नाम की लड़की की विशेषता बताई गई थी, तो वही इसलिए गाती लिखा हुआ है। लेकिन अपने पसंद के गाने गा सकते हैं। और ये जो पॉइंट है ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि इस उम्र के जो बच्चे होते हैं वो खेल के नियमों का पालन करते हैं। अपने साथ में जो उनका ग्रुप, जो पीयर मेंबर्स होते हैं उनके साथ भी जो नियम बने हुए हैं उनका कठोरता से पालन करते हैं। ये होते बहुत छोटे से हैं लेकिन ये उस रूल को फॉलो करते हैं। अब यहाँ से एक नया टॉपिक स्टार्ट होता है जो कि यहाँ क्वेश्चन आपको दिख रहा है, बच्चे कैसे सीखते हैं। तो बच्चे कैसे सीखते हैं, बच्चे की यहाँ पे कुछ आपको सात आठ पॉइंट पढ़ने हैं, उनके द्वारा सीखते हैं, उन्हीं में से ही क्वेश्चन धीरे धीरे पूछे गए हैं, तो उनको हम जानते हैं। सबसे पहला है बच्चे अनुकरण से सीखते हैं, यानी कि इमिटेट करके सीखते हैं। इमिटेशन क्या होता है? अब इमिटेशन वो प्रक्रिया है जिसके द्वारा बच्चा क्या करेगा, अपने आदर्शों को, जिसको जो भी सामने है उसके, जिसको भी वो पसंद करता है, उनको वो ऑब्जर्व करेगा, देन उनकी एज इट इज़ नकल उतारेगा, ठीक है। इमिटेट करना मतलब नकल उतारना। अब यहाँ पे जो इमिटेशन द्वारा बच्चा सीखेगा, अब यहाँ पे दो तरीके के आदर्श होते हैं। अभी मैंने आदर्श बोला ना मॉडल, तो आदर्श दो तरीके थे, यानी कि जिसको इंग्लिश में कहेंगे सिम्बॉलिक और दूसरा है उदाहरणीय यानी कि एग्जाम्पलरी। अब सांकेतिक में क्या होता है कि वो आदर्श जो उनके सामने नहीं मौजूद है, जैसे अशोक हो गए, अकबर हो गए, कृष्णा हो गए, मदर टेरेसा हो गई, जिनके बारे में उसने बुक्स के थ्रू पढ़ा है या फिर अपने आसपास से सुना है, टीचर ने किसी बोला, तो उन कि अगर बच्चा उनके बारे में जान करके उनकी नकल उतारता है तो उसको बोलते हैं, तो वो सांकेतिक आदर्श हो जाते हैं। और उदाहरणीय आदर्श वो होते हैं जो उनके सामने प्रत्यक्ष हैं, तब उनको इमिटेट करना, उनको इमिटेट करके भी बच्चे सीखते हैं। जैसे पेरेंट्स हैं, सिबलिंग्स हैं, टीचर हैं, इसीलिए तो कहते हैं ना कि पेरेंट्स को या जो आसपास में बच्चे के आसपास में अच्छा, अगर अच्छा व्यवहार करोगे तो बच्चा अच्छा करेंगे, क्योंकि वो बच्चा देख के ही सीखेगा। तो यहाँ पे हो गए दो तरीके के मॉडल। अब आता है इमिटेशन को कैसे बल दिया जा सकता है, यानी कि इमिटेशन को कैसे आप और स्ट्रॉन्ग कर सकते हो। तो पहला प्रत्यक्ष प्रशंसा या इनाम दे करके। अब इसका एग्जाम्पल जैसे अगर हम कहें कि वह तो लता मंगेशकर की तरह बहुत अच्छा गा रही है, तो यहाँ पे क्या होगा, बच्चा प्रभावित होगा कि अच्छा लता मंगेशकर से कंपेयर किया गया तो लता मंगेशकर की जो गुण गुण हैं उनको और इमिटेट करेगा। फिर संतोष, अब नेक्स्ट है संतोषजनक परिणाम यानी कि सेटिस्फैक्ट्री कॉन्सिक्वेंसेस। ऐसा करने से, ऐसा कोई व्यवहार करने से, ऐसी कोई नकल करने से, इमिटेट करने से उसको बार बार सेटिस्फैक्ट्री रिजल्ट मिल रहा है तो उसको दोहराना वो पसंद करेगा। तो अनुकरण वो बार बार करेगा ना। जैसे अगर कोई बच्चा है वो अगर माँ से दूध वर्ड यूज़ करता है तो बार बार उसको पता है कि अगर हम दूध बोलेंगे तो माँ उसको बॉटल दे देगी, तो वहाँ पे ये उसके लिए सेटिस्फैक्ट्री है क्योंकि उसको उसकी भूख शांत हो जाएगी, इसीलिए वो बार बार अनुकरण करेगा उसका। अब लास्ट है प्रतिनिधित्व पुनर्बलन। ये इसमें क्या होता है, बच्चा बिना किसी लालच के, बिना किसी लालच का मतलब ना उसकी प्रशंसा हो रही है ना उसको परिणाम से मतलब है, वो इसलिए सिर्फ करेगा कि दूसरे ने किया है उसको लाभ हुआ है तो मैं भी करूँगा, ठीक है। तो ये इस तरीके से इसको बोलेंगे प्रतिनिधित्व पुनर्बलन कि दूसरा कर रहा है तो मैं भी करूँगा क्योंकि उसको लाभ हो रहा है। अब आता है अनुकरणीय व्यवहार की तीन श्रेणियाँ होती हैं, यानी कि जो अनुकरण होता है, इमिटेशन होता है, उसके इफेक्ट तीन तरीके के होते हैं, और यह अनुकरणीय जो बिहेवियर होता है, जो इमिटेटिव बिहेवियर होता है, वो तीन तरीके से होता है। एक होता है आदर्शीय प्रभाव, एक होता है दमनात्मक आदमनात्मक प्रभाव, एक होता है प्रकटीकरण प्रभाव। अब इनको बारी बारी से जानते हैं। यहाँ देखिए मैंने शॉर्टकट में लिख दिया है, लेकिन जब मैं एक्सप्लेन करती हूँ उसको ध्यान में रखा करिए, क्योंकि अब हर चीज़ लिखना तो पॉसिबल नहीं था, वरना पूरी बुक ही ना छप जाती यहाँ पे। तो यहाँ पे आदर्शीय प्रभाव में क्या होता है कि आदर्श जो उसका मॉडल है, बच्चे का जो भी मॉडल है जो उसको पसंद है, जिसका व्यवहार उसे पसंद है, उसकी क्या करेगा, उसको अवलोकन।
उसको ऑब्जर्व करने के बाद उसके नए व्यवहार को अपने अपने अंदर ग्रहण करेगा, मतलब ऑब्जर्व करेगा और फिर उसके व्यवहार को अपने अंदर ग्रहण करेगा। इसको बोलते हैं आदर्शीय प्रभाव, यानी कि आदर्श के अकॉर्डिंग कर लिया। अब अगला पॉइंट जो है वो दमनात्मक और अदमनात्मक प्रभाव है। दमनात्मक में क्या होता है कि अगर उसको पता चला कि आदर्श जो उसका भी जो भी मॉडल था उसको दंडित किया गया, तो वो क्या करेगा, जो व्यवहार दोहरा रहा था वो अब नहीं करेगा। उसको पता है कि उसके उसका जो मॉडल है उसको अगर दंड मिला है तो उसको भी मिलेगा, इसी वजह से वो नहीं करेगा। आदमनात्मक प्रभाव वो होता है अगर वो देखता है कि उसके मॉडल को रिवॉर्ड किया जा रहा है उसके व्यवहार के लिए, तो उसका मॉडल है वो कुछ अच्छा कर रहा है, उसको उसको पुरस्कृत किया जा रहा है, तो वो क्या करेगा, वो ऑब्जर्व करेगा और वही व्यवहार को अपने अंदर लाएगा। प्रकटीकरण प्रभाव क्या होता है? प्रकटीकरण का मतलब ये होता है कि यहाँ पे आ, कोई आता पता नहीं है कि क्या क्यों हो रहा है, बस लोग कर रहे हैं तो हम भी करेंगे। तो ये स, इसको बोला जाता है समूह का व्यवहार, क्योंकि लोग कर रहे हैं तो हम भी करेंगे। आ, जैसे भीड़ में अगर एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति को व्यवहार देखकर ताली बजा देता है, जैसे आपने देखा होगा कि अगर भीड़, बहुत सारी भीड़ है और कभी कभी हम लोग पीछे रहते हैं, हमको पता ही नहीं आगे हुआ क्या है, आगे बहुत भीड़ थी और हमको नहीं पता कि क्यों ताली बज रही, बस आगे वाले ने बजाया ताली तो हम लोग भी बजा देते हैं। तो इसको बोलते हैं प्रकटीकरण प्रभाव, यानी कि देखकर ये भी एक तरीके की नकल ही हुई ना। अब हम पढ़ेंगे नेक्स्ट पॉइंट जो है अवलोकन। जैसे अभी बच्चा किससे सीखा, अनुकरण से सीखा, अब बच्चा सीखेगा ऑब्जर्व करके। बहुत इंपॉर्टेंट है ऑब्जर्वेशन विधि, हम यहाँ पर पढ़ते हैं अवलोकन। तो अवलोकन क्या होता है, अवलोकन वो प्रक्रिया होती है जिसमें बच्चा क्या करता है, किसी आदर्श के व्यवहार को, या कोई भी व्यक्ति है अगर वो क्या करेगा, अपने मॉडल के व्यवहार को पहले ऑब्जर्व करेगा, मतलब देखेगा, फिर परखेगा, फिर अपनाएगा और फिर नए व्यवहार का सृजन करेगा। फ़र्क इमिटेशन और ऑब्जर्वेशन में यही है कि इमिटेशन में डिट्टो कॉपी उतार दी जाती है, जबकि ऑब्जर्वेशन में क्या होता है, थोड़ा सा नया चेंज किया जाता है, नए व्यवहार का विकास होता है। ऑब्जर्व करने के बाद जो भी जो चीज़ उसको अच्छी लग रही है उसको अब उसी व्यवहार को रखेगा और अपने अकॉर्डिंग वो नया व्यवहार का विकास करेगा। अब यहाँ पे अवलोकन adhigam के जो अवलोकन ऑब्जर्वेशन adhigam होते हैं, इसके कई सारे नाम हैं, जैसे जिसको बोलते हैं स्थानापन्न adhigam, यानी कि vicarious learning, social learning, modelling learning. अब यहाँ पे बात होगी बंडूरा की। तो बंडूरा ने ये बंडूरा का एक्सपेरिमेंट यहाँ इन्होंने एक्सप्लेन तो नहीं किया, लेकिन मैं बता देती हूँ। बंडूरा के learning को बोलते हैं मॉडलिंग learning ऑफ थ्योरी या फिर सोशल learning ऑफ थ्योरी भी कहते हैं। यहाँ पे होता क्या है, बंडूरा ने कहा था कि बच्चे क्या करते हैं, जो अवलोकन जो ऑब्जर्व करते हैं उसी के अकॉर्डिंग व्यवहार करते हैं। इसमें एक्सपेरिमेंट हुआ था एक बोबो डॉल के ऊपर। तो बोबो डॉल ऐसे करके होती है गोल गोल सी, और वो एक जगह होती है, इसको मारो फिर अपनी जगह पर आ जाती है, तो ऐसे करके तो उस डॉल को एक महिला बार बार मारती है। अब जब वो मारती है तो मतलब आ, मार रही है, उसके साथ गलत व्यवहार कर रही है, तो बच्चों ने ऑब्जर्व किया। अब फिर बच्चों को फ्री छोड़ दिया गया उस रूम में, then वो बच्चे भी वैसा ही व्यवहार कर रहे थे जो कि वो महिला कर रही थी। अगर सेम चीज़ अगर महिला उसके साथ अच्छा व्यवहार करती तो बच्चे भी अच्छा करते। तो ये क्या था कि बंडूरा ने फिर ये कहा कि बच्चे जो होते हैं वो अवलोकन करके ही, यानी कि जो आसपास में जो, जो अवलोकन करेंगे उसी से ही सीखेंगे। इसीलिए कहा जाता है कि अच्छा व्यवहार करोगे तो बच्चा अच्छे सीखेंगे। तो यहाँ पे बंडूरा की ये एक्सपेरिमेंट है। बंडूरा के एक्सपेरिमेंट बहुत एक्सप्लेन, मतलब उसके ऊपर सेपरेट वीडियोस छोटी छोटी वीडियोस में बना दूंगी, जैसे thorndike का एक्सपेरिमेंट है या फिर पियाजे है, vygotsky है, लेकिन यहाँ पे जितना है उतना मैं एक्सप्लेन कर देती हूँ। यहाँ से क्वेश्चन बन के आता है कि bandura के अनुसार अवलोकन व्यवहार से जुड़े चार प्रोसेस कौन से हैं, या फिर चार विशेषताएं कौन सी हैं जो कि ऑब्जर्वेशन थ्योरी से रिलेटेड है या ऑब्जर्वेशन विधि से रिलेटेड है। तो पहला हो जाता है अटेंशन, दूसरा रिटेंशन, तीसरा रिप्रोडक्शन और चौथा मोटिवेशन। अब यहाँ समझिएगा कि पहले क्या होता है, ध्यान, ध्यान प्रक्रिया, जैसे आपको कोई काम सीखना है, ऑब्जर्व कर रहे हो, तो आपने पहले क्या किया, ध्यान लगाया उस पर। ध्यान लगाने का सेंस है कि आपको जो भी चीज़ें, जो भी पहलू उसके अच्छे लग रहे हैं उनको, उन पे ध्यान दिया। फिर आपने क्या किया, आपने अपनी स्मृति में रखा। स्मृति में रखने का मतलब है कि माइंड में उसको इमेजिन करना कि अवलोकन के व्यवहार को संज्ञानात्मक रूप से अभ्यास, यहाँ मैंने लिखा भी है संज्ञानात्मक रूप से अभ्यास का मतलब आपने इमेजिन किया कि अच्छा ये किया गया, फिर ये किया गया, फिर ये किया गया। फिर थर्ड प्रोसेस है कि आप रिप्रोडक्शन, यानी कि आप वो काम को एक्चुअली आप कर दोगे, ठीक है, फिजिकली वो जो भी काम आप देखे थे उसको आप कर दोगे। अब मोटिवेशन प्रोसेस इंपॉर्टेंट है। मोटिवेशन क्यों, जैसे कभी-कभी आपने देखा होगा कि कुछ बच्चे उस टाइम तो कर लेते हैं, लेकिन कुछ टाइम बाद अगर पूछा जाएगा तो वो नहीं कर पाते क्योंकि वो मोटिवेटेड ही नहीं होते हैं। तो यहाँ पे मोटिवेशन प्रोसेस हो जाएगा। अब देखते हैं इसको एक बार एग्जाम्पल समझते हैं। फॉर एग्जाम्पल एक बच्चा है, उसको, उसको लिखने का मतलब अच्छी राइटिंग करनी है, तो उसकी टीचर बहुत अच्छी राइटिंग कर रहा है, तो वो पहले ऑब्जर्व किया कि टीचर ने कैसे पेंसिल पकड़ी है। तो यहाँ पे हुआ कि वो ऑब्जर्व वाला कि उसने अटे-, अटेंशन ली या फिर ध्यान प्रक्रिया में अपने लाया कि हाँ क्या कैसे किया जाता है। फिर उसने माइंड में, माइंड में क्रिएट किया कि अच्छा ऐसे करोगे तब काम होगा। फिर आप उसने एक्चुअली प्रैक्टिस की, मोटिवेट होगा तभी तो वो काम करेगा ना। तो यहाँ पे मोटिवेटेड होना, स्वतः सेल्फ मोटिवेटेड होना बहुत ज़रूरी है। तो ये सारे प्रोसेस होते हैं अवलोकन व्यवहार के लिए, या फिर इसके द्वारा बच्चा सीखता है। ये bandura ने चार पॉइंट बताए थे। नेक्स्ट टॉपिक प्रयास एंड त्रुटि का सिद्धांत, जो कि ट्रायल एंड एरर थ्योरी है, जो कि ये सिद्धांत अमेरिकन मनोवैज्ञानिक ई एल thorndike ने दिया था, उन्नीस सौ तेरह लिखा हुआ है। इन्होंने किस पे एक्सपेरिमेंट किया था, भूखी बिल्ली पे एक्सपेरिमेंट किया था। भूखी बिल्ली वाला एक्सपेरिमेंट किया था कि इनको एक बिल्ली, भूखी बिल्ली थी, उसको जाल में बंद कर दिया गया और फिर क्या होता है वहाँ पे बाहर मछली रख दी गई। अब भूख, भूख लगाए और जाल बंद है तो बार बार प्रयास करेगी निकलने का। वहाँ पर एक बटन रख दिया गया जो जिसके द्वारा वो खुलता था। तो एक बार क्या हुआ, पहली बार में उस बिल्ली का पैर गलती से पड़ा, खुल गया। दूसरी बार ने फिर उसने, उसने प्रयास किया, फिर तीसरी चौथी बार में प्रयास करते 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 फिर उसको पता चल गया कि इस बटन पे पैर रखेगी तब वो दरवाज़ा खुल जाएगा और उसको मछली प्राप्त हो जाएगी। तो वो उसने क्या किया, पहले प्रयास किए, बहुत सारे प्रयास किए, गलतियाँ की और फिर जा करके उसने फाइनली अपना जो भोजन है वो प्राप्त कर लिया। तो एरर एंड त्रुटि का सिद्धांत किसका है, thorndike का है, ई एल thorndike का है। अब इन्होंने adhigam के तीन नियम बताए थे। तीन नियम बहुत इंपॉर्टेंट है, थ्री लॉज ऑफ learning किसने दिया, अभ्यास का नियम जिसको बोलते हैं लॉ ऑफ एक्सरसाइज। इसके अंदर दो नियम आ जाते हैं, उपयोग का और अनुपयोग का। इसमें इसके अकॉर्डिंग कहा गया है, thorndike ने बोला कि अगर आप अभ्यास करोगे तो आप सीखोगे। कार्य को बार बार करने से, मतलब ये लोग फोकस करते हैं कि आप बार बार रिपीटेडली करो काम को, तो बार बार करने से सीखोगे।
उपयोग का अनुपयोग का, इसका बहुत अच्छा एग्जाम्पल है। जैसे अगर हम बार बार अगर हम उपयोग करते हैं, जैसे हमारे पास अगर फ़ोन है, अगर हम लोग टाइपिंग करते हैं तो हम लोग उपयोग करते हैं कि हाँ, इतना उपयोग कर चुके होते हैं कि अगर आंखें बंद भी कर दिया है तो हमको पता होगा कहाँ पे कौन सा लेटर है। तो इतना उपयोग करने से, बार बार प्रैक्टिस करने से वो चीज़ें हमने सीख ली हैं। लेकिन अगर हमने बहुत टाइम से कोई चीज़ यूज़ नहीं की और सडनली हमसे कोई कहेगा तो हम वो यूज़ नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ पर उपयोग और अनुपयोग का हो जाता है कि जितना ज़्यादा आप यूज़ करोगे उतना जल्दी आप, उतना आप adhigam करोगे, यानी कि लर्न रहेगा वो। अगर नहीं यूज़ करोगे तो वो लर्न नहीं रहेगा या आप सीख नहीं पाओगे। अब आता है नेक्स्ट जो नियम है, प्रभाव का नियम, जिसको बोलते हैं संतोष का नियम या लॉ ऑफ इफेक्ट। जैसे अगर हमको पता है कि आ, अगर मेरे ये काम करने से हम आ, मुझे कुछ अच्छा रिजल्ट मिलेगा, तो जब अच्छा रिजल्ट मिलेगा तो मैं बार बार करूँगी ऑब्वियसली। जब अच्छा रिजल्ट मिल रहा है, अच्छा मोटिवेट हो रहा है या फिर नाम हो रहा है, रिस्पेक्ट मिल रही है, तो वो काम बार बार किया जाएगा। तो ये हो जाता है अभ्यास का दूसरा नियम। थर्ड थर्ड नियम जो है वो है तत्परता का नियम, जो कि है law of readiness. Law of readiness में अभी हमने जाना भी था कि adhigam को प्रभावित करता है, और यही इन्होंने नियम भी दे दिया कि अगर बच्चा रेडी ही नहीं है, अगर व्यक्ति रेडी ही नहीं सीखने को, तो आप उसको सिखा नहीं सकते। इसका एग्जाम्पल I think मैंने अपने टाइम में पढ़ा था, जिसमें ये था कि दस आदमी मिल करके एक घोड़े को पानी नहीं पिला सकते जब तक कि वो तैयार ना हो। मतलब कि रेडी होना बहुत ज़रूरी है adhigam के लिए। ये तीनों नाम याद रखिएगा, अभ्यास का, प्रभाव का एंड तत्परता का। अब आ जाता है कि फोर्थ, जो फोर्थ नंबर है सहभागिता से। अब सहभागिता को समझिएगा, ये क्या है फोर्थ नंबर, फिर से मैं बता देती हूँ। बच्चे कैसे सीखते हैं, तो अभी तक हमने देखा बच्चे कैसे सीख रहे थे। एक तो सीखा था उन्होंने अनुकरण करके, एक अवलोकन करके, और थर्ड सीखा प्रयास एंड त्रुटि करके, मतलब बार बार प्रैक्टिस किया, अभ्यास किया और दोहराया और फिर सीख गए। अब आता है फोर्थ सहभागिता, यानी कि पार्टिसिपेशन करके या करके। यह विधि स्व adhigam या स्व आकलन पे बल करती है। ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बस इसके बारे में याद रखिएगा कि सेल्फ learning पे फोकस करती है, सेल्फ असेसमेंट पे फोकस करती है। इसमें बच्चों को क्या किया जाता है, छोटे छोटे समूहों में सक्रिय भागीदारी करवाई जाती है। यानी कि याद रखिएगा, ऐसा कुछ ऑप्शन आता है कि आ, बड़े ग्रुप बनाने चाहिए, छोटे ग्रुप बनाने चाहिए, तो छोटे ग्रुप बनाना है और बच्चे एक्टिवली पार्टिसिपेट करें। यहाँ पे एक बात बहुत अच्छी कही गई थी कि टीचर और स्टूडेंट के पार्टिसिपेशन से इम्पॉर्टेंट है कि स्टूडेंट स्टूडेंट का, यानी कि पीयर में जो उनके सहपाठी हैं उनके द्वारा जो पार्टिसिपेशन हो वो ज़्यादा हो, जिससे बच्चे ज़्यादा सीखेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे छोटे समूहों में सक्रिय भागीदारी पे जोर दिया जाता है। अब आ जाता है खोज, पूछताछ या द्वारा adhigam. पांचवें तरीके से जो सीखते हैं बच्चे वो होते हैं खोज द्वारा या पूछताछ द्वारा, डिस्कवरी द्वारा या इंक्वायरी द्वारा। इसकी जन्मदाता कौन है, किसे माना जाता है, who is the father of discovery learning, तो ये है जीरोम ब्रूनर को माना जाता है 1960। अब इस विधि के सिद्धांत कौन कौन से, प्रिंसिपल कौन, ये जो विधि है खोज विधि, डिस्कवरी विधि, ये कौन से प्रिंसिपल पे बेस्ड है। पहला एक्टिविटी पे, मतलब एक्टिवली जो चीज़ों में एक्टिव एक्टिव होना, अगर बच्चा एक्टिव होगा तभी तो वो डिस्कवर करेगा। फिर लॉजिकल थिंकिंग, अब लॉजिक लॉजिक के रूप में सोचेगा बच्चा, यानी कि लॉजिकल सोचेगा, तर्कपूर्ण सोचेगा।
थर्ड, ज्ञात से अज्ञात की ओर, नोन टू अननोन की ओर सिद्धांत पे है। फोर्थ, पर्पसफुल एक्सपीरियंस, अपने एक्सपीरियंसों का उपयोग, अपने अनुभवों का उपयोग करके खोज करना। और फिर विकल्पों की खोज का सिद्धांत, यानी कि सर्चिंग फॉर अल्टरनेटिव, और आ, कोई विकल्प भी वो खोज करने में सक्षम है। इन आ, सिद्धांतों पे, इन प्रिंसिपल पे ही आधारित है खोज विधि, यानी कि डिस्कवरी मेथड। इनके नाम इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। अब आ जाता है जो छठवां मेथड है, पांचवा हो गया, छठवां मेथड है समस्या समाधान के स्टेप्स कौन से हैं, बहुत इंपॉर्टेंट। ये पूरी यूनिट इंपॉर्टेंट है, आप देख रहे हैं बार बार मैं इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बोल रही हूँ क्योंकि मुझे भी पढ़ने में काफ़ी अच्छा लगा, काफ़ी टाइम के बाद मैंने ये यूनिट पढ़ी। समस्या समाधान के जो स्टेप्स होते हैं, प्रॉब्लम सॉल्विंग के कौन कौन से स्टेप्स होते हैं, सबसे पहले क्या करते हैं, समस्या की पहचान करते हैं, आइडेंटिफाई करते हैं, डिफाइन करते हैं, अच्छा ये समस्या है। फिर हम क्या करेंगे, समस्या का विश्लेषण करते हैं, एनालिसिस करते हैं कि मतलब पहले हमने डिफाइन किया ना, ये समझ में आया कि अच्छा ये प्रॉब्लम थी, फिर उसको एनालिसिस करेंगे कि कहाँ पे दिक्कत हो रही है। फिर हम क्या करेंगे, डिफरेंट कॉन्सेप्ट जो है आपके माइंड में उस समस्या को लेकर के उसमें हम रिलेशन बैठाएंगे। फिर हम क्या करेंगे, हाइपोथेसिस का निर्माण करेंगे कि उसके लिए क्या सोल्यूशन हो सकता है, उसका निर्माण करेंगे। अब जो सोल्यूशन हुए तो बहुत सारे निकालेंगे ना, उस प्रॉब्लम से रिलेटेड बहुत सारे सोल्यूशन निकलेंगे। अब उस सोल्यूशन को हम टेस्ट करेंगे कि उसमें कौन सा फिट हो रहा है, तो टेस्ट करना हो गया। और फिर परिणामों का सत्यापन करेंगे, फिर आप कहीं कहीं ना कहीं एक रिजल्ट पे पहुंचेंगे, उसको हम वेरीफाई करेंगे कि हाँ वो सच में इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन है भी या नहीं। तो I hope आपको क्लियर हुआ होगा कि सबसे पहले हम क्या करते हैं, पहचान करते हैं, फिर हम विश्लेषण करते हैं, फिर हम रिलेशन बनाते हैं, फिर हम हाइपोथेसिस बनाते हैं, फिर हाइपोथेसिस को हम टेस्ट करोगे बारी बारी से, फिर हम जो भी रिजल्ट पे पहुँचे हैं उसको वेरीफाई करेंगे कि हाँ रिजल्ट हमारा सही है या नहीं है। अब सातवां मेथड जो है वो है अर्थपूर्ण सार्थक सार्थकता से, learning as a meaning method, यानी कि जो मीनिंगफुल तरीके से वो बच्चा सीखे। अब learning is meaning making, changing old ones in favour of workable alternative meaning. इसको इंग्लिश में ही मैंने लिखा है क्योंकि ये हिंदी में नहीं मेंशन था और ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट लगी मुझे, मतलब समझने के लिए आता नहीं यहाँ से कि लर्निंग क्या होता है, मीनिंग मेकिंग है, यानी कि अर्थपूर्ण बनाना है। लर्निंग एक प्रोसेस है जो कि अर्थपूर्ण बनाने से रिलेटेड है। इसमें आप क्या करते हो, आपके जो पुराने मेथड्स हैं उनको आप चेंज करते हो बाय अल्टरनेटिव मीनिंग्स, जो आपके पास उस समय मौजूद विकल्प हैं, जो काम करने योग्य विकल्प हैं, उनके द्वारा आप चेंज करते हो। तो ये learning process होता है कि आप मीनिंगफुल बना देते हो। और ये बनाएगा कौन, मीनिंग मेकर्स कौन होते हैं, स्टूडेंट होते हैं। अब ये होता है टॉपिक यहाँ से ख़त्म। यहाँ पे आ जाता है इसी, अच्छा इसी टॉपिक में है कि मीनिंग मेकिंग में कि बच्चा मीनिंगफुल चीज़ें को बना पाए, इसके लिए टीचर का क्या रोल है। तो टीचर का रोल ये है कि एक्टिविटी शुरू करने से पहले हमें बच्चे के पूर्व ज्ञान की जानकारी होनी चाहिए, कि हमें पता होना चाहिए कि बच्चे के पास ये नॉलेज है भी। आपने कोई एक्टिविटी रख दी और बच्चों को उसके बारे में कुछ भी नहीं पता है, उसके पास कुछ है ही नहीं उससे रिलेटेड, तो उसके पूर्व ज्ञान के बारे में आपको भी जानकारी होनी चाहिए कि इस एक्टिविटी से रिलेटेड उसके पास क्या ज्ञान है, तभी तो आप क्वेश्चन पुटअप कर सकते हो। फिर दूसरा है रुचि और प्रवृत्ति की जानकारी हो, कि हमें स्टूडेंट की जो भी इंटरेस्ट है उसके बारे में जानकारी हो। फिर अरे यहाँ पे होना चाहिए फियर फ्री, लिखने में मिस्टेक हुई है, फियर फ्री एटमॉस्फेयर हो, इनकी भयमुक्त एटमॉस्फेयर देना चाहिए कि वो आसानी से क्वेश्चन पूछ सके, उसको किसी प्रकार का भय ना हो, अपनी क्यूरियोसिटी को के लिए वो डिफरेंट टाइप के क्वेश्चन ऑब्वियसली पूछेगा। बच्चे के अवबोधन को बोर्ड पर लिखे। अब यहाँ पे होगा क्या, देखिए जब कोई भी ऐसी एक्टिविटी कराते हैं तो बच्चों से बच्चे अपने अपने पर्सपेक्टिव, अपने अपने व्यूज़ देंगे। जैसे यहाँ पे एक एग्जाम्पल था कि बारिश हो रही है तो उसके बारे में बच्चों से व्यूज़ मांगा गया, तो किसी ने कहा हाँ बारिश हो रही है तो बाढ़ आ सकती है, किसी ने कहा बारिश हो रही है तो मौसम बहुत अच्छा हो जाएगा, हरियाली आ जाएगी, किसी ने कहा बारिश हो रही है तो हम नाव चलाएंगे। तो इस तरीके से बहुत सारे पर्सपेक्टिव होंगे, उन पर्सपेक्टिव को हमको क्या करना चाहिए, बोर्ड पर लिखना चाहिए। और कोई भी पर्सपेक्टिव गलत नहीं होता है, ठीक है। वहाँ पे अगर हम जानना चाह रहे हैं कि बच्चा कैसे उस टॉपिक को ले रहा है अपने तरीके से, तो वो उनका पर्सपेक्टिव हमें जानने की कोशिश करनी चाहिए। ये नहीं कि हम उनको गलत कर दें कि नहीं ऐसा नहीं हो सकता, हमें जानना है। तो पर्सपेक्टिव को बोर्ड पे लिखें ताकि जो बच्चे नहीं भी बोल रहे हैं या फिर जो और बच्चे हैं उनको भी उन स्टेटमेंट के बारे में पता चले। फिर लास्ट है, बच्चों को विचारों की व्याख्या करने के अवसर दें, बच्चों के जो भी व्यूज़ हैं उनकी एक्सप्लेन करने के अवसर दें। यहाँ पे लर्निंग वाला जितना भी था वो होता है टॉपिक ख़त्म। अब हम आते हैं Teaching Process के बारे में, जो कि हमारा नेक्स्ट टॉपिक है इसी वीडियो में। और इसमें हम क्या करेंगे, देखिए Teaching Process शिक्षण की प्रक्रिया में सबसे पहला तो स्टेटमेंट ही है, कक्षा में सिखाने के लिए शिक्षक जो कुछ भी करता है उसे हम टीचिंग कहते हैं। तो टीचिंग क्या है, जो भी क्लास में टीचर करेगा, ठीक है, उसको हम बोलेंगे टीचिंग। अब यहाँ पे मैं आपको एक ओवरव्यू दे देती हूँ इस टॉपिक का। इसमें हम लोग तीन अप्रोचेस पढ़ेंगे कि तीन अप्रोच से टीचिंग प्रक्रिया हो सकेंगे, तीन उपागम पढ़ेंगे। पहला हम पढ़ेंगे कि बिहेवियर मॉडिफिकेशन, यानी कि बिहेवियर को, बिहेवियर में बदलाव करने के लिए शिक्षण क्या प्रक्रिया है ना, इसमें हम thorndike और पावलोव पढ़ेंगे। दूसरा हम पढ़ेंगे संज्ञानात्मक विकास के लिए, कॉग्निटिव डेवलपमेंट के लिए शिक्षण। और तीसरा हम पढ़ेंगे एक्सपीरियंस को डेवलप करने के लिए कि बच्चा जो एक्सपीरियंस गेन करता है ना उसके लिए भी शिक्षण। तो यहाँ पे तीन अप्रोचेस पढ़ेंगे और बारी बारी से देखते हैं जल्दी जल्दी, क्योंकि काफ़ी वीडियो लंबी है लेकिन अंत तक देख लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अब हम देखते हैं पहला वाला जो टॉपिक है, व्यवहारिक रूपांतरण के लिए शिक्षण, यानी कि बिहेवियर मॉडिफिकेशन के लिए शिक्षण, टीचिंग। तो यहाँ पे हम देखेंगे कि जो ऑब्जर्व करता है बच्चा, उसके द्वारा जो उसका व्यवहार बनता है, उसका बिहेवियर बनता है, वो दो प्रकार का होता है। एक होता है प्राप्त किया गया व्यवहार, एक होता है निकाला गया व्यवहार, यानी कि elicited behaviour and emitted behaviour. तो एलिसाइटेड बिहेवियर वो होता है कि जिसमें क्या होता है कि बच्चे को आप करने के लिए प्रेरित करते हो। आप जैसे बच्चे से आपने कहा कि ये लो टॉफ़ी, तो वो उस, उस जगह पे हम बच्चे से अपेक्षा करेंगे वो भागेगा। तो ये कैसा बिहेवियर हो गया, प्राप्त किया गया व्यवहार हो गया। अब निकाला गया व्यवहार क्या होता है, निकाला गया व्यवहार जो स्वाभाविक, ये यहाँ से क्वेश्चन इतना नहीं आता लेकिन इसको जानेंगे तभी आप नीचे जो नेक्स्ट टॉपिक है उसको आप समझ पाएंगे, इसीलिए मैं यहाँ एक्सप्लेन कर रही हूँ कि जो स्वाभाविक व्यवहार होता है वो व्यवहार वो होता है जो स्वतः अपने आप बच्चा सीख लेता है। जैसे कभी कभी देखा होगा बच्चे आप अपने आप ही धीमी मीठी मीठी धुन में गाना गुनगुनाने लगते हैं, है ना। तो वो चीज़ें क्या होती है कि बच्चे ने कहीं देखा होगा और ऑब्जर्व किया होगा और अपने आप करने लगे, आपने करने को नहीं कहा वो, तो वो हो जाता है स्वाभाविक व्यवहार, यानी कि एमिटेड बिहेवियर जो उसके अंदर से खुद से आया है। अब मेन जो अप्रोच है, जो टॉपिक है, वो उस पर आते हैं, बिहेवियर मॉडिफिकेशन के लिए टीचिंग, यानी कि teaching for behaviour modification. Behaviour modification कैसे होगा? या तो बच्चा बिहेवियर में रिपीट कोई चीज़ रिपीट करने लगेगा, या तो वो मॉडिफाई करने लगेगा, उसमें कुछ चेंज कर देगा, अपने बिहेवियर में कुछ चेंज कर देगा। तो यहाँ मैंने डेफिनेशन दे रखी है कंडीशनिंग, क्योंकि अभी हम अनुकूलन पढ़ेंगे ना, शास्त्रीय अनुकूलन का सिद्धांत जो कि thorndike का है, तो उसके लिए आपको पता होना चाहिए कंडीशनिंग क्या होती है। ये कंडीशनिंग बालों वाली कंडीशनिंग नहीं है। यहाँ पे है कि the process of habituating the child to repeat and modify both the type of behaviour is called अनुकूलन। यानी कि ये बच ये वो प्रक्रिया है जिसमें बच्चों को आदत पड़ती है रिपीट करने की, काम को दोहराने की या मॉडिफाई करने की। दोनों बिहेवियर, दोनों बिहेवियर कौन से? ये प्राप्त किए गए और निकाले गए व्यवहार, जो एमिटेड और एलिसिटेड बिहेवियर होते हैं, उन दोनों बिहेवियर को या तो वो रिपीट करे या तो मॉडिफाई करे, इसी को हम बोलते हैं कंडीशनिंग, यानी कि अनुकूलन। ठीक, अब आते हैं दो प्रकार के अनुकूलन है। अनुकूलन दो प्रकार के होते हैं, एक शास्त्रीय अनुकूलन होता है, एक सक्रिय अनुकूलन होता है। सक्रिय या संक्रिया भी वहाँ लिखा था, लेकिन सक्रिय अनुकूलन याद रखिएगा। शास्त्रीय अनुकूलन क्या होता है? ये एलिसिटेड बिहेवियर के लिए होता है, यानी कि जो प्राप्त किया गया व्यवहार होता है, जो आ, काम करते करते या फिर किसी के द्वारा किसी को किसी को ऑब्जर्व करके या फिर आपको जिसमें संतोष मिल रहा है उसके द्वारा जो आपके के अंदर व्यवहार है उसके द्वारा जो अनुकूलन हुआ उसको हम बोलेंगे क्लासिकल अनुकूलन। अब सक्रिय अनुकूलन क्या होगा? ये एमिटेड के लिए होगा, फॉर एमिटेड बिहेवियर, जो स्वाभाविक रूप से निकलेगा उसको, उसके लिए जो अनुकूलन होगा उसको बोलेंगे सक्रिय अनुकूलन। अब आ जाता है क्लासिकल कंडीशनिंग। क्लासिकल कंडीशनिंग 1890 के आसपास इवान पावलोव ने कुत्ते पर प्रयोग प्रयोग किया था। I think मैंने ऊपर thorndike बोल दिया था, thorndike में पढ़ा चुकी थी, ऐसे हो जाता है, लेकिन यहाँ पे हम लोग पढ़ेंगे पावलोव के बारे में। तो 1890 के आसपास इवान पावलोव ने कुत्ते पर प्रयोग किया था। अब यहाँ पे कुत्ते पे प्रयोग किया था कि एक उनके पास एक पालतू कुत्ता था, ठीक है। अब वो जब भी वो खाना देते थे तो उसकी लार मतलब बहने लगती थी। फिर क्या हुआ, थोड़े दिन में उन्होंने देखा कि जब जब वो आते हैं तो उनके कदमों की आहट सुन के ही उसकी लार निकलने लगती थी। फिर उन्होंने देखा कि उन्होंने क्या किया, एक बेल लगा दी। फिर वो क्या करते थे, जब भी खाना देते थे तो पहले बेल बजाते थे, फिर खाना देते थे, तो तब तक उसकी लार नहीं है। लेकिन अब जब उसको कुत्ते को पता चल गया कि बेल बजेगी तो खाना मिलेगा, बेल बजेगी तो खाना मिलेगा, तो अब उसकी जैसे बेल बजती, खाना मिले या ना मिले, उसकी लार टपकने लगती। तो ये क्या हुआ, यहाँ पे ये मैंने लिखा हुआ है कि फूड क्या है, फूड आपका नेचुरल स्टिमुलस है। स्टिमुलस मतलब जो खाना था वो स्वाभाविक उद्दीपन था। अब स्वाभाविक उद्दीपन के लिए स्वाभाविक प्रतिक्रिया क्या हुई, लार निकलना। जब खाना मिला तो उसकी लार निकली, तो ये स्वाभाविक रूप से हुआ।
तो अब नेक्स्ट है कंडीशन स्टिमुलस, यानी कि बेल बजने पर अब उसने, अब वो लार निकालेगा, तो ये कैसे स्टिमुलस हुआ, कंडीशन। अनुकूलित व्यवहार, अनुकूलित व्यवहार, जब अनुकूलित उद्दीपन मिला तो अनुकूलित व्यवहार वो करने लगा। लेकिन अब उसी बीच में बजर कोई बजा दे तो वो नहीं करेगा, क्योंकि उसको पता है कि ये पहली बार में जैसे बेल बजी होगी तो उसने नहीं किया होगा ना ये चीज़। तो वही चीज़ यहाँ बताया गया कि बजर कैसा हुआ, तटस्थ स्टिमुलस हुआ, यानी कि वो उसका कोई लेना देना नहीं है उससे, तो वो कोई भी रिस्पॉन्स नहीं करेगा। तो होप आपको समझ में आया होगा कि फूड क्या है। फूड एक नेचुरल स्टिमुलस है, यानी कि स्वाभाविक उद्दीपन है, और लार कैसे है, एक नेचुरल रिस्पॉन्स है। ये इसके लिए कोई भी कंडीशन नहीं दी गई। लेकिन बेल क्या होगी, bell as a condition work कर रहा है यहाँ पे, तो ये इसको कहेंगे अनुकूलन हुआ यहाँ पे, ठीक है। तो ये आपका क्या हो गया, क्लासिकल कंडीशनिंग हो गई, क्योंकि यहाँ पे प्राप्त किया जाएगा व्यवहार को कि बेल बजेगी तो वो एक व्यवहार प्राप्त कर लेगा कि ये लार निकालेगा बेल बजने से। पहली बार में नहीं किया, और जो क्योंकि पहली बार में नहीं किया तो ये यहाँ मैंने बताया भी, उसको हम बोलेंगे वो जब पहली बार में नहीं करेगा तो उसको हम कह सकते हैं न्यूट्रल स्टिमुलस, यानी कि तटस्थ स्टिमुलस, उसके प्रति कोई रिस्पॉन्स ना करना। अब नेक्स्ट है ऑपरेंट कंडीशनिंग क्या होता है, यानी कि संक्रिया अनुकूलन क्या होता है। संक्रिय अनुकूलन या फिर सक्रिय अनुकूलन, ये बी एफ स्किनर ने दिया था 1940 में। इसमें उन्होंने चूहे और कबूतरों पे प्रयोग किया। अब ये जो सक्रिय अनुकूलन है, operant conditioning is to strengthen the behaviour imitated by an organism. ये जो प्रक्रिया होती है इसमें क्या किया जाता है, वो उस बिहेवियर को और स्ट्रेंथ किया जाता है जो किसी व्यक्ति के अंदर स्वाभाविक रूप से निकला है, ठीक है। समझ में आया <laughs> क्या होता है इसमें कि जो भी व्यक्ति के अंदर व्यवहार निकला स्वाभाविक रूप से आ रहा है उसको और बल दे दिया जाता है इसमें। अब निकाले गए व्यवहार को ही सक्रिय, सक्रिया बोलते हैं, यानी कि ऑपरेंट बोलते हैं। जो व्यवहार निकला है उसी को ही ऑपरेंट बोलते हैं। दो टाइप के रीइंफोर्समेंट होते हैं। यहाँ पुनर्बलन की बात करते हैं, जो स्किनर है वो पुनर्बलन की बात करते हैं। पुनर्बलन क्या होता है, ये इमिटेड बिहेवियर को, जो भी व्यवहार वो कर रहा है उसको बढ़ावा देता है। अब यहाँ पे बढ़ावा भी हो सकता है और या फिर कमी भी हो सकती है। कैसे? Types of, two types of reinforcement. Reinforcement पुनर्बलन दो टाइप के होते हैं। पुनर्बलन क्या है, मैंने अभी बताया कि ये इमिटेड बिहेवियर को बढ़ावा देता है। जो भी बिहेवियर है निकलता है, प्रतिक्रिया देता है बच्चा, उसको बढ़ावा दिया जाता है। यहाँ पे दो टाइप का होता है, positive reinforcement and negative reinforcement, यानी कि सकारात्मक पुनर्बलन और नकारात्मक पुनर्बलन। तो सकारात्मक में क्या होगा, जैसे अगर आप एग्जाम्पल से मैं बताती हूँ कि अगर मान लीजिए कोई टीचर है, वो बच्चों को देख के मुस्कुराते हैं, ठीक है, उनके बारे में अच्छे शब्द बोलते हैं, प्रशंसा करते हैं, अच्छे अंक मिलते हैं, तो वो मोटिवेट होगा अंदर से और काम करने के लिए, उस व्यवहार को बार बार करेगा। लेकिन अब नेक्स्ट है निगेटिव रीइंफोर्समेंट। निगेटिव रीइंफोर्समेंट में क्या होगा कि अगर हमको पता है कि बार बार ये काम करने से या फिर ऐसा पुनर्बलन जिसको दे, देने से, पुनर्बलन एक प्रक्रिया होगी जिसको दिया जाएगा तो फिर वो अपने काम को दोहराएगा, अपने व्यवहार को दोहराएगा, बढ़ाएगा। लेकिन अगर हम निगेटिव पुनर्बलन दे रहे हैं तो उस जगह क्या करेगा वो, उसको पता है कि हमारे लिए अच्छा नहीं है तो वो रिपीट, वो रिपीटिशन नहीं करेगा या फिर उससे, उसके अगेंस्ट में जो वर्क है वो करेगा। फेल हो जाना, छुट्टी के बाद रोक लेना, मजाक उड़ाना, तो ये निगेटिव पुनर्बलन हो जाते हैं।
इनसे बचने के लिए बच्चा काम करेगा, अपने व्यवहार को जो भी टीचर एक्सपेक्ट कर रहा है वो, वो करेगा। अब आ जाता है, अम, कहाँ थे, हाँ, यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि दंड प्रक्रिया पुनर्बलन नहीं है। जो ड-, जो पनिशमेंट होता है ये कोई भी टाइप का रीइंफोर्समेंट नहीं होता, याद रखिएगा। सक्रिय अनुकूलन का उपयोग, अब ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि अगर पूछा जाएगा जो सक्रिय अनुकूलन है, जो ऑपरेंट, अम, कंडीशनिंग है, इसका उपयोग कहाँ होता है? इसका उपयोग, अ, जो, अ, कुछ टॉपिक्स के कुछ टेक्निकल, अ, चीज़ें हैं उनके निर्माण के लिए होता है, जैसे प्रोग्राम लर्निंग इंस्ट्रक्शन, जो प्रोग्राम लर्निंग और इंस्ट्रक्शन है उनके विकास के लिए, कंप्यूटर असिस्टेंट लर्निंग के विकास के लिए इस, अ, टेक्निक का यूज़ किया जाता है या इस कंडीशनिंग का यूज़ किया जाता है। इसकी आलोचना क्या हुई? इसकी आलोचना, ये उपागम, ये पूरा उपागम की आलोचना है, ये केवल स्किनर के एक्सपेरिमेंट की आलोचना नहीं है, ये पूरे उपागम की आलोचना है कि जो अब की बिहेवियर वाला उपागम था, अप्रोच था, उसकी आलोचना ये है कि ये जानवरों और छोटे बच्चों के लिए ही है, बड़े बच्चों के लिए इसलिए नहीं क्योंकि इन्होंने कहा कि व्यवहार करते करते आएगा, मतलब बार बार रिपीट करेगा व्यवहार, या जिसको, जिसमें उसको फ़ायदा मिल रहा होगा तो वो करेगा। तो एक बात बताइए, अगर बच-, कोई इंसान बड़ा हो गया तो उसको पता है, वो मानसिक रूप से सक्षम है ये सोचने के लिए कि हाँ क्या सही है क्या गलत है, तो वो अपने अकॉर्डिंग कर लेगा। तो इसीलिए यहाँ पे इस, आ, ये आलोचना की गई थी यहाँ पे। अब नेक्स्ट जो अप्रोच है वो है संज्ञानात्मक विकास के लिए शिक्षण, यानी कि कॉग्निटिव डेवलपमेंट के लिए टीचिंग। कॉग्निट-, कॉग्निटिव डेवलपमेंट जानने की कला। अच्छा एक बार और बता देती हूँ, क्योंकि हम लोग Nios summary कर रहे हैं तो यहाँ पे जितना Nios की बुक में है वही मैं कवर कराती हूँ, लेकिन जब मैं सेपरेट वीडियोस बनाऊँगी, जो छोटी-छोटी वीडियोस होंगी लाइक thorndike के ऊपर या पियाजे के ऊपर, तो उनमें आपको एकदम डिटेल मिल जाएगी कहाँ से क्वेश्चन आते हैं। जैसे क-, कभी-कभी होता है कि जो thorndike का सिद्धांत है उसके कई सारे नाम हैं, तो वहाँ से क्वेश्चन आ जाते हैं, तो उनको मैं अलग कवर करा दूँगी। अभी हम लोग Nios summary पे फोकस कर रहे हैं, तो यहाँ से जितने क्वेश्चन बन सकते हैं उनको हम फिनिश करेंगे। तो मैं बता रही थी कि नेक्स्ट जो हमारा अप्रोच है वो है कॉग्निटिव डेवलपमेंट के लिए लर्निंग। कॉग्निटिव डेवलपमेंट के लिए इस, कॉग्निशन का मतलब होता है जानने की कला, ठीक। अब यहाँ पे हम लोग दो सिद्धांत पढ़ेंगे, एक पियाजे का सिद्धांत पढ़ेंगे, एक vygotsky का पढ़ेंगे। सी-, CTET के टाइम में हमने पढ़ा है, और उसके अलावा 506 वाला जो मैंने कोर्स कंप्लीट कराया है उसकी यूनिट 4 में मैंने इसको कंप्लीट समझाया हुआ है, तो वहाँ से आपको देखना है, ठीक है। और यहाँ पे मैं ज़्यादा नहीं बताऊँगी क्योंकि वहाँ बता चुकी हूँ, तो यहाँ बताने का कोई मतलब नहीं है, लेकिन जो एक्स्ट्रा पॉइंट है वो बता देती हूँ। पियाजे ने क्या कहा, 0 से 14 वर्ष तक के बच्चों के बारे में बात की है, मतलब जन्म से चौदह व-, चौदह पंद्रह वर्ष तक के बच्चों के बारे में बात की है। ये बताते हैं कि बच्चा संज्ञानात्मक संरचना के साथ पैदा होता है, यानी कि कॉग्निटिव स्ट्रक्चर के साथ जन्म लेता है, और मैक्सिमम ग्रोथ जो कॉग्निटिव डेवलपमेंट की होती है वो 14 से 15 एज तक हो जाती है। यहाँ इन्होंने CCS की बात की है। अब आपको मैंने इस, इसी पीडीएफ में आखिरी में ऐड किया है ये, इसको बहुत अच्छे से याद कर लेना है क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन आपको सीधे सीधे देखने को मिलता है। सेंसरी मोटर 0 से 2 वर्ष के बीच में होती है, इन्होंने 4 स्टेजेस बताई थी, एक है सेंसरी मोटर, संवेदी गामक अवस्था और दूसरा है प्री ऑपरेशनल पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था और फिर आ जाता है अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था। हिंदी में भी लिखा हुआ है, हिंदी में है इसके बाद, हाँ आप वहाँ से याद कर सकते हो। तो यहाँ पे आ, वैसे आपने CTET के टाइम में पढ़ा होगा तो I think आपको आता ही होगा। जीरो से दो वर्ष के लिए होती है, दो से सात होती है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। दो से सात वाले को दो भागों में बांटा गया, एक प्री कॉन्सेप्चुअल, एक इंटीट्यूट इंट्यूटिव, ठीक है। इनको बहुत अच्छे से याद रखिएगा। यहाँ पे सेंसरी वाले में क्या होता है, सेंसरी वाले में क्रियाकलापों का यूज़ बहुत करता है बच्चा, अपने जो हाथ पैर हैं, ज्ञानेंद्रियों का यूज़ करता है। कोई भी लैंग्वेज, कोई भी थॉट उस टाइम नहीं होता। Object creative, no idea of the object creativity, sorry, no idea of objective reality. यहाँ पे ऑब्जेक्ट परमिनेंस मैंने बताया था, वस्तु स्थायित्व का गुण बहुत इंपॉर्टेंट है। वस्तु स्थायित्व का गुण कौन सी अवस्था में होता है, सेंसरी मोटर की स्टेज में होता है। वो वाली वीडियो देख लीजिएगा, यूनिट फोर मैंने बोला है फाइव जीरो सिक्स, आप सर्च करेंगे वहीं पे मिल जाएगा, वहाँ पे मैंने बताया हुआ है। फिर आता है प्री ऑपरेशनल स्टेज में सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से आता है कि ईगोसेंट्रिक थॉट होता है। ईगोसेंट्रिक मतलब अहम केंद्रित, बच्चा जो सोच रहा है उसको लगता है वही वो सही है, दूसरा जो सोच रहा है वो सही नहीं है, तो ईगोसेंट्रिक हो जाता है। और तो अभी प्री ऑपरेशनल में दो हम पढ़ रहे थे कि pre conceptual and intuitive. Pre conceptual में क्या होता है, अपने अवबोधन के आधार पे वो तर्क निकाल लेता है कि उसने जो ग्रहण किया, जो ऑब्जर्व किया, फिर तर्क निकाल लिया। लेकिन ये तर्क वो वाला तर्क नहीं होता जो होता नहीं कि लॉजिकल थिंकिंग वाला, वो तर्क नहीं है। लॉजिकल थिंकिंग इसमें आएगी सात से ग्यारह वाले में, ठीक है। और यहाँ पे इसके पास सी सी एस नहीं होता। सी सी एस क्या चीज़ है, सी सी का मतलब होता है कंजर्वेशन, क्लासिफिकेशन और सीरियलाइजेशन, यानी कि संरक्षण और वर्गीकरण और आपका श्रेणीक्रम। ये नहीं होता। ये कौन सी स्टेज में आएगा, बहुत इंपॉर्टेंट, कंक्रीट जो स्टेज होती है, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, इसमें सी सी एस आ जाता है, कंजर्व करना, क्लासीफाई करना एंड सीरियल में कर देना। रिवर्सी रिवर्सिबिलिटी का भी गुण आ जाता है थॉट्स की। फॉर्मल वाले में, फॉर्मल वाले में कंप्लीट पूरी तरीके से इसके थॉट्स का प्रोसेस डेवलप हो जाएगा, हाइपोथेटिकल थिंकिंग करने लगेगा, मतलब पूरी तरीके से एक अच्छी थिंकिंग, प्रोपोर्शनल थिंकिंग करने लगेगा। ये सारे पॉइंट। अब ये जितना भी आपको दे रखा है इसको याद कर लेना, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन आपको सीधे सीधे मिल जाते हैं। हिंदी में भी लिखा हुआ है और इंग्लिश में भी लिखा होता है। अब आ जाते हैं अपने टॉपिक पे फिर से। यहाँ पे सी सी एस मैंने बता दिया। कंजर्वेशन का मतलब होता है कि आप क्या करते हो, बच्चा क्या होता है, कौन सी स्टेज में था, सात से ग्यारह वाली स्टेज में करने लगता है कंजर्वेशन। इसमें इसका मतलब है कि अगर मान लीजिए ग्लास में पानी है और एक थाली में पानी है, सॉरी ग्लास वाले पानी को अगर आप थाली में पानी डालेंगे तो बच्चा जान जाएगा कि पानी उतना ही है, बस उसका शेप चेंज हो गया। तो कंजर्व का गुण हो जाता है। अब यहाँ पे चेंज कब होगा, कंजर्वेशन तभी चेंज, मतलब जो कंजर्वेशन वाला जो प्रोसेस है वो तभी चेंज हो जाता है जब हम कुछ ऐड करेंगे। एंड जब अगर कुछ ना ऐड करते हैं ना हम जब कुछ उससे निकालते हैं तो वो पानी उतना का उतना ही रहने वाला है। क्लासीफाई करना, क्लासीफाई कर लेगा उनके रंग रूप और साइज़ के अकॉर्डिंग उनको अलग अलग बांटना, इसको बोलते हैं क्लासीफिकेशन। सीरियलाइजेशन का मतलब है कि सीक्वेंस में बैठा देना, उसको बोलते हैं श्रेणीक्रम।
अब आ जाते हैं vygotsky का सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत, vygotsky का सोशल और कल्चरल थ्योरी। इन्होंने संस्कृति और भाषा के प्रभाव पर बल दिया है। उन्होंने कहा था कि बच्चे का जो भी संज्ञान का विकास होता है वो अपने समाज के द्वारा, अपने कल्चर के द्वारा सीखता है। इन्होंने तीन टाइप की स्पीचेस बताई हैं, बहुत इंपॉर्टेंट। पहला सोशल स्पीच, दूसरा ईगोसेंट्रिक, तीसरा इनर स्पीच, यानी कि सामाजिक भाषण, दूसरा अहम केंद्रित भाषण जिसको प्राइवेट स्पीच भी कहते हैं, और तीसरा आंतरिक। अब यहाँ पे इनकी एज भी दे रखी है, तीन से कम, ती, तीन साल से कम जो बच्चे होते हैं उनमें सोशल स्पीच होती है, अपने आसपास बोल करके बात, मतलब वो बात करते हैं। और दूसरा हो जाता है भाषा सीखते हैं। और तीन से सात वाली एज में क्या होता है, अहम केंद्रित। अहम केंद्रित का मतलब होता है जो कि जिसकी बात पियाजे ने भी की है ना, वो जो प्राइवेट स्पीच यहाँ कह रहे हैं ये वही पियाजे वाली ईगोसेंट्रिक स्पीच है। ये देखिए दो से सात वाली। हाँ, अब यहाँ पे इन्होंने इसको प्राइवेट स्पीच बोला है। इसमें होता क्या है, इसमें बच्चा खुद से बात करेगा लेकिन बोल बोल के करेगा कि अच्छा ये करना है वो करना है, मतलब इस तरीके से बोल के। इनर स्पीच वो हो जाती है जिसमें मन में ही आप खुद से ही बात करनी होती है लेकिन मन में ही करनी होती है, उसकी आप आवाज़ नहीं सुन सकते उस टाइम पे, ठीक है। तो ये हो जाती है इनर स्पीच। अब आता आता है जेड पी डी क्या होता है, जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट। जो विकास का क्षेत्र होता है, एक बच्चा है वो इतना सीख सकता था, इतना सीखा हुआ है उसने, इस, उस, उसको इतनी नॉलेज है, लेकिन वो उसका सीखने का क्षेत्र इतना है। तो ये जो एरिया है एक्स्ट्रा वाला, इसको बोलेंगे जेड पी डी, यानी कि समीपस्थ विकास क्षेत्र, जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट। यहाँ पे तीन चीज़ें हम पढ़ेंगे, M K O, Z P D और स्केफोल्डिंग। तो यहाँ पे हम लोग तीन चीज़ें पढ़ेंगे, M K O, Z P D and scaffolding. Make more knowledgeable other. अब क्योंकि मैंने बताया कि अगर उसको इतना ज्ञान है, इतना डेवलप है और उसको उसका डेवलपमेंट का क्षेत्र इतना है, तो यहाँ पे ये एरिया जो हुआ इसको पाने के लिए, इसको पाने के लिए क्या करेगा, किसी की हेल्प लेगा, तो वो हो जाएगा मोर नॉलेजेबल अदर। और ये जो प्रक्रिया होगी, जो हेल्प लेकर के वो जेड पी डी को पाएगा, उसको हम बोलेंगे स्केफोल्डिंग या ढांचा या पाड़, ठीक है। अब यहाँ पे दो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, primary and school. Primary school के जो बच्चे होते हैं वो कॉन्क्रीट ऑपरेशनल स्टेज पे होते हैं, जो कि कॉन्क्रीट ऑपरेशनल स्टेज कितनी थी, सात से ग्यारह वर्ष थी। तो ऑब्वियसली बच्चे का जो एडमिशन होता है वो छः साल की एज में हो जाता है, तो इसीलिए हम कहेंगे कॉन्क्रीट ऑपरेशनल स्टेज में होते हैं। अपर प्राइमरी के जो बच्चे होते हैं, जो उच्च प्राथमिक स्कूल के जो बच्चे होते हैं, वो फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज में होते हैं, यानी कि औपचारिक स्टेज में होते हैं। अब लास्ट जो अप्रोच है जिनके बारे में हम पढ़ेंगे, टीचिंग के दो अप्रोच हमने पढ़ लिए हैं। पहला हमने पढ़ा बिहेवियर मॉडिफिकेशन के लिए शिक्षण, दूसरा हमने पढ़ा संज्ञानात्मक विकास के लिए शिक्षण, और तीसरा हम पढ़ेंगे अनुभव निर्माण के लिए शिक्षण। तो ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बस आपको बेसिक चीज़ें पता होनी चाहिए कि आ, बच्चों के जो एक्सपीरियंस का जो निर्माण होगा वो कैसे होगा। विद्यार्थी ज्ञान का निर्माण अपने वातावरण के साथ परस्पर क्रिया से करते हैं, अपने इन्वायरमेंट के साथ इंटरेक्ट करेंगे तभी तो वो निर्माण करेंगे। बच्चे की सक्रियता से ही ज्ञान की संरचना होती है, इसका मतलब बच्चे का एक्टिव होना बहुत ज़रूरी है, तभी वो ज्ञान को का निर्माण कर पाएगा। Coming to know, coming to know एक प्रोसेस होता है, मतलब जानने के लिए आना एक प्रोसेस होता है जिसमें बच्चे अपने अनुभवों के द्वारा रूपांतरित एक स्वीकार अपने अनुभव के द्वारा रूपांतरित कॉमा एक स्वीकार आधारित प्रक्रिया होती है। मतलब जो अपने अनुभव के द्वारा वो मॉडिफाई करते हैं या फिर एक्सेप्ट बेस्ड इनका प्रोसेस होता है। ज्ञान के निर्माण कैसे होता है, ज्ञान का निर्माण कैसे होता है, तो यहाँ पे हम प्रोसेस देखते हैं। सबसे पहले विचारों को पूर्व ज्ञान से जोड़ना। अगर ज्ञान को निर्मित करना है तो पहले आपको, आप जो भी चीज़ पढ़ रहे हो उसको आपके पास जो पहले से नॉलेज है उससे जोड़ेंगे। जैसे अगर मैं इतनी एग्जांपल दे रही हूँ कि लड़के ने अपनी मम्मी से ये कहा, पापा से ये कहा, तो वो क्या है, मेरे पूर्व ज्ञान से वो जुड़ रहा है। तो नए विचारों के निर्माण के लिए सबसे पहले पूर्व ज्ञान या पूर्व अनुभव से जोड़ना होता है। फिर अवधारणाओं में संबंध स्थापित करते हैं, मतलब हम जो हमारे पास जितने भी कॉन्सेप्ट हैं उनमें हम क्या करते हैं, उनमें संबंध करने से नए विचारों की एक, एक स्ट्रक्चर फाउंड होता है। फिर हम अपने माइंड में एक छवि बनाते हैं और उनके बीच में इंटर रिलेशन करते हैं और फिर सामाजिक समूहों में इंटरेक्ट करते हैं और ज्ञान का निर्माण हो जाता है। तो ये चार स्टेप थे, इन चारों स्टेप को याद रखिएगा। I hope आपको समझ में आया होगा। काफ़ी बड़ा चैप्टर है और कहीं कहीं मैं काफ़ी तेज़ बोल देती हूँ तो थोड़ा सा प्लेबैक स्पीड स्लो कर लिया करें, और अगर आप, अ, सुन लेते हैं तो फिर कोई बात ही नहीं। लेकिन ये है कि इसका एक एक पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है इस चैप्टर का और काफ़ी मेहनत लगी है। मतलब अभी तक जितनी यूनिट बताई है ना उसमें सबसे ज़्यादा मेहनत इसी, अ, चैप्टर में लगी है। तो शेयर कर दीजिएगा, जो भी पढ़ने वाले हैं उन्हीं को मैं कह रही हूँ, और लाइक और कमेंट कर दीजिएगा वीडियो अच्छी लगी हो तो। Thank you.